हेलो बच्चों, सभी को नमस्कार। आज हम प्रश्न अभ्यास कर रहे हैं Vasant चैप्टर नाइन। नागराजन ने एल्बम के मुख्य पृष्ठ पर क्या दिखा और क्या लिखा और क्यों लिखा, इसका असर कक्षा के दूसरे लड़के लड़कियों पर क्या हुआ। आज का पहला प्रश्न है हमारी कहानी से ये वाला, तो इसका उत्तर हम इस तरह से लिख रहे हैं। एल्बम के पहले पृष्ठ पर मोती जैसे अक्षरों में उसके मामा ने लिख भेजा था, ए एम नागराजन। इस एल्बम को चुराने वाला बेशर्म है। ऊपर लिखे नाम को कभी देखा है? यह एल्बम मेरा है। जब तक घास हरी है और कमल लाल, सूरज जब तक पूर्व से उगे और पश्चिम में छिपे, उस अनंत काल तक के लिए यह एल्बम मेरा है रहेगा। इस वाक्य को क्लास के लड़कों ने अपने एल्बम में उतार लिया और लड़कियों ने झट कॉपियों और किताबों में टाप लिया। नेक्स्ट प्रश्न आता है, नागराजन के एल्बम के हिट हो जाने के बाद राजप्पा के मन की क्या दशा हुई? नागराजन के एल्बम के हिट हो जाने के बाद राजप्पा मन ही मन कूड़ रहा था, मन ही मन कूड़ रहा था। स्कूल जाना उसे अच्छा नहीं लगता था। लड़कों के सामने जाने में उसे शर्म आने लगी। उसके मन में जलन की भावना आ गई। कैसी भावना आई उसके मन में? जलन की। जलने लगा वो, कुड़ने लगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आ रहा है कि एल्बम चुराते समय राजप्पा किस मानसिक स्थिति से गुजर रहा था? कौन सी मानसिक स्थिति से गुजर रहा था? एल्बम चुराते समय राजप्पा ने पहला पृष्ठ पढ़ा तो उसका दिल तेजी से धड़कने लगा। जब उसने अलमारी में एल्बम रखा तो उसका पूरा शरीर जैसे जल रहा था, गला सूख रहा था और चेहरा तमतमाने लगा था। राजप्पा ने नागराजन का टिकट एल्बम अंगीठी में क्यों डाल दिया? राजप्पा ने नागराजन का टिकट एल्बम अंगीठी में इसलिए डाल दिया क्योंकि उसे लगा कि उसकी चोरी पकड़ी जाएगी और पुलिस उसे पकड़कर ना ले जाए, इसलिए उसने ऐसा किया। लेखक ने राजप्पा के टिकट इकट्ठा करने की तुलना मधुमक्खी से क्यों की? मधुमक्खी से की है। लेखक ने राजप्पा के टिकट इकट्ठा करने की तुलना मधुमक्खी से इसलिए की क्योंकि जिस तरह मधुमक्खी विभिन्न फूलों का रस इकट्ठा करती है, उसी तरह राजप्पा ने भी विभिन्न स्थानों और व्यक्तियों से टिकट इकट्ठा कर अपना एल्बम तैयार किया है।
मधुमक्खी के से तुलना की है, जिसे मधुमक्खियां इधर उधर घूम करके फूलों का रस इकट्ठा करती हैं। कहानी से आगे की बात करते हैं तो टिकटों की तरह ही बच्चे और बड़े दूसरी चीज़ें भी जमा करते हैं। सिक्के उनमें से एक हैं। तुम कुछ अन्य चीज़ों के बारे में सोचो जिन्हें जमा किया जा सकता है और उनके नाम भी हमें लिखने हैं। तो हम देखेंगे कि हम क्या-क्या जमा कर सकते हैं। देखो, पुराने सिक्के, पौधों की पत्तियां, विभिन्न देशों के रुपए और नोट। आप मुझे कमेंट सेक्शन में ये बताना कि आप क्या-क्या जमा करते हो और कितना कलेक्शन आपने किया है। इकट्ठा किए हुए टिकटों का अलग-अलग तरह से वर्गीकरण किया जा सकता है, जैसे देश के आधार पर। ऐसे और आधार सोच कर के लिखो तो हम कैसे लिखेंगे। टिकटों को अलग करने के आधार, देखो समय के आधार पर कर सकते हैं, देश के आधार पर कर सकते हैं, मूल्य के आधार पर भी किया जा सकता है, डिजाइन के आधार पर और आकार के आधार पर हम अलग-अलग तरह की टिकट इकट्ठा कर सकते हैं। बात आ जाती है अनुमान और कल्पना की। तो राजप्पा एल्बम के जलाए जलाए जाने की बात नागराजन को क्यों नहीं कह पाता? अगर वह कह देता तो क्या कहानी के अंत पर कोई फर्क पड़ता और कैसे फर्क पड़ता? तो राजप्पा एल्बम के जलाए जाने की बात नागराजन को इसलिए नहीं बता पाता क्योंकि इससे पता चल जाता कि एल्बम राजप्पा ने चोरी किया है। अगर वह कह देता तो कहानी का अंत दूसरा होता। कहानी का अंत कैसा होता? दूसरा होता। राजप्पा दोषी पाया जाता और सबकी नज़रों के सामने वह गिर जाता। अब आती है हमारी भाषा की बात। तो निम्नलिखित शब्दों को कहानी में ढूंढकर उनका अर्थ हमें समझना है, समझना है। अब स्वयं सोचकर इनसे वाक्य बनाओ। तो खोसना, जमघट, ये सारे शब्द यहाँ पर दिए हुए हैं। इनके उत्तर यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ स्क्रीन पर, देखो आप। तो उत्तर क्या है? खोसना, नैना ने अपनी एल्बम को बालों में खोस लिया, ने अपनी कलम को, सॉरी कलम को। जमघट, सड़क के किनारे जमघट लगा था। टटोलना, इसी तरह से सारे शब्दों के अर्थ यहाँ पर आपको दिए गए हैं। आप लिख करके इन्हें समझ सकते हो, समझना है हमें। नेक्स्ट हमारा देखो, कहानी से व्यक्तियों या वस्तुओं के लिए प्रयुक्त हुए नहीं अर्थ देने वाले, नहीं पर ध्यान देना हमें, वाले शब्दों नकारात्मक विशेषण इन्हें कहते हैं। इनको छांट कर हमें लिखना है, उनका उल्टा अर्थ देने वाले शब्द भी लिखने हैं। तो देखो यहाँ पर नकारात्मक विशेषण है बंद और उल्टा अर्थ है खुला, यानी विलोम शब्द है खुला। घमंडी का होता है स्वाभिमानी, चिंतित का होता है निश्चिंत।
ईर्ष्यालु का होता है स्पर्धालु, फिसड्डी का होता है अव्वल। फिसड्डी होते हैं डल स्टूडेंट्स, जैसे अव्वल होते हैं आगे वाले स्टूडेंट्स। फॉर एग्जाम्पल। आज की हमारी वर्कशीट यहीं पे समाप्त होती है। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.